हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के current affair analysis लेक्चर में, जिसमें Indian Express, PIB and other sources से ली गई न्यूज़ को होलिस्टिकली एनालाइज किया जाएगा आपके prelims, mains एंड interview को ध्यान में रखते हुए। ये लेक्चर आपके UPSC, स्टेट पीसीएस एग्जाम्स के लिए उपयोगी साबित होगा। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है डेली करंट अफेयर के पीडीएफ्स के लिए। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर भी एक मोटिवेशनल कोट से। The only way to deal with the future is to function in the present, यानी कि आप, आपको आज काम करना पड़ेगा अपने अपने बेहतर भविष्य के लिए। ठीक है, आज आपको छोटे छोटे स्टेप्स लेने ताकि आपका कल अच्छा हो। मैं महिमा मिश्रा प्रेजेंट करती हूँ आज का Indian Express newspaper analysis. Index देखते हैं। आज का न्यूज़पेपर आपके mains पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा Important होने वाला है, interview में भी बहुत Important होने वाला है, किसी भी हालत में नहीं छोड़ना है। ठीक है, पहली न्यूज़ कवर करेंगे ईयूज़ एआई डील, यानी कि यूरोपियन यूनियन में एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रेगुलेट करने के लिए डीलिंग हुई है। ठीक है, लॉज आएंगे। Security situation in Jammu and Kashmir आज 370 आर्टिकल से रिलेटेड आज एक वर्डिक्ट आने वाला है। ठीक है, उससे रिलेटेड interview में जो क्वेश्चंस आएंगे ना, आपको प्रॉस बताने हैं। जब आर्टिकल 370 का जो हमने हटाया था ना, उसका आपको जब आ, आ, मतलब जब आप प्रॉस बताएंगे उसके, तो आप ये सिक्योरिटी सिचुएशन वहाँ पे शो करेंगे। ठीक है, बहुत Important है आपके interview के लिए। पैराडाइम शिफ्ट इन मेडिसिन बहुत Important है, gs paper 3 किसके लिए? Gene, gene cell therapy, biotechnology. ठीक है, एंड gs paper 2 में हेल्थ से भी रिलेटेड ये हो सकता है, पढ़ लेना है। Important पॉइंट नोट्स, मतलब नोट्स में नोट कर लेना आज ही। ठीक है, नमो ड्रोन दीदी स्कीम ये Important है gs paper 1, क्योंकि इसमें वुमेन एम्पावरमेंट, एग्रीकल्चर की प्रॉस्पेरिटी बात की, अब की बात की गई है। और gs paper 3 के लिए भी Important है क्योंकि इसमें टेक्नोलॉजी और एग्रीकल्चर की प्रॉस्पेरिटी की बात की गई है। ठीक है, याद रखना है। Green hydrogen and solar photovoltaic technology ये भी पढ़ना Important है। स्टार्ट करते हैं आज की पहली न्यूज़ से। Historic deal by EU, what's world's first law on regulating AI process, AI proposes and its significance. EU ने क्लियर किया है a set of rules to regulate AI। ठीक है, ब्रुसेल्स में ये कंप्लीट हुआ है। UPPCS RO ARO में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रिसेंटली कौन से कॉन्टिनेंट ने या कौन सी कंट्री ने रूल एआई को रेगुलेट करने के लिए रूल्स जारी किए हैं। आंसर होगा EU।
ठीक है, अब यहाँ पे ना काफ़ी सारे जो रिस्क होते हैं एसोसिएटेड विद एआई उसको डिवाइड किया गया है फोर पार्ट्स में, high risk, medium risk, low risk etcetera में। ठीक है, the legislation include safeguards to use AI within the EU, including clear, including, uh, clear guardrails on its adoption by you by law enforcement agencies and consumers, या, यानी कि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को साथ में लेके चलना है, कंज्यूमर्स को साथ में लेके चलना है, ताकि जो यूज़ कर रहे हैं एआई वो एम्पावर्ड हो सके, थ्रेट ना हो। ठीक है, इसमें स्ट्रॉन्ग रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं ऑन फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी। ये भी मैंने आपको काफ़ी बार पढ़ाया है कि कैमरा फेस को रिकॉग्नाइज कर लेता है, फेशियल फीचर्स को रिकॉग्नाइज कर लेता है। ठीक है, AI to manipulate human behaviour, ये सारी चीज़ें यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट की गई हैं। अब इसमें क्या बोला है कि जो बायोमेट्रिक सर्वेलेंस होगी ना, ये काफ़ी सीरियस थ्रेट्स जब होंगे किसी पर्टिकुलर एरिया को, तब वहाँ पे जैसे कि टेररिस्ट अटैक हो गया, कोई आतंकवादी हमला होने वाला है, तब बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन का माध्यम चुना जाएगा। Some applications will be largely banned, including facial recognition massive scale में इसे बैन किया गया है। जब लॉ एनफोर्समेंट यानी कि कुछ ऐसे कारण होंगे जैसे कि आतंकवादी हमला हो गया या सीरियस थ्रेट है सोसाइटी को या लोगों को, सिविलियंस को, फिर ये फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाएगा, अन्यथा नहीं किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हाई रिस्क एरियाज़ कौन से, जैसे कि सेल्फ ड्राइविंग कार्स है, ये बैन तो नहीं की गई है, इसे यूज़ कर सकते हैं, बट काफ़ी सारी इसमें रिस्ट्रिक्शंस एंड ऑब्लिगेशंस लगाई गई हैं पब्लिक स्क्रूटिनी को, पब्लिक को ध्यान में रखते हुए। मीडियम रिस्क जैसे कि चैटबॉट्स होते हैं, चैटबॉट से रिलेटेड आपको जो कंपनीज होंगी उन्हें एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट देना होगा। ठीक है, और ह्यूमन जो मतलब जो लोग हैं उन्हें भी ये ध्यान देना होगा कि वो एआई से बात कर रहे हैं, एआई से डील कर रहे हैं, चैटबॉट ह्यूमन नहीं है। ठीक है, ह्यूमन की तरह बात नहीं करनी उसे कि आप अपनी सारी पर्सनल डिटेल्स शेयर कर रहे हैं। ठीक है, आपकी पर्सनल डिटेल ना वो किसी के लिए क्या होती है, एक माध्यम बन जाती है आपको मैनिपुलेट करने का, आपको ब्लैकमेल करने का। ठीक है, तो यहाँ पे ईयू ने क्या बोला है, इनके जो लॉ एनफोर्समेंट होगा उसमें ये बोला गया है इसमें कि जब आप चैटबॉट से डील करेंगे या कुछ बात करेंगे तो आपको अपनी प्राइवेसी पे ध्यान रखना है।
ठीक है, और यहाँ पे थोड़ी सी इंडिया का भी आपको बता देना है कि जैसे कि हमारे उसमें New Delhi calls digital public infrastructure लाया गया है जो टेक्नोलॉजी को काफ़ी तरीके से सैंक्शन करता है या रिस्ट्रिक्ट करता है इन अ प्रॉपर मैनर। ठीक है, ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। interview में आपको क्या बोलना है कि हमें ईयू से सीखना चाहिए। वैसे ही जो लोग, जो लॉज वो लोग इम्प्लीमेंट कर रहे हैं ना, उनसे सीख के हमें अपनी सोसाइटी में स्पेसिफिक लॉज लेके आने चाहिए। ठीक है, जो हमारी सोसाइटी के वेलफेयर ओरिएंटेड हो, एआई को हम यूज़ कर सकें सोसाइटी के वेलफेयर के लिए, ना कि अपनी जनता को परेशान करने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट Important देखेंगे सिक्योरिटी सिचुएशन। यहाँ पे डाटा दिया गया है कि जब से 370 आर्टिकल का एब्रोगेशन हुआ है, मींस जब से वो हटाया गया है, तब से सिक्योरिटी सिचुएशन जम्मू एंड कश्मीर में इम्प्रूव हुई है। और यही आपको बोलना है अपने interview में जब पूछा जाएगा कि आर्टिकल 370 आज आज जो वर्डिक्ट आने वाला है ना सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के हिसाब से चलना है आपको। ठीक है, आप उसमें अगर प्रॉस बताएंगे तो आप बोलेंगे कि जब से आर्टिकल 370 हटा था तब से काफ़ी सिक्योरिटी सिचुएशन वहाँ पे इम्प्रूव हुई थी, सिविलियंस की जानें कम गई। ठीक है, through a marked increase in the use of anti-terror laws such as the Unlawful Prevention Activities Act, Public Safety Act. ठीक है, security apparatus has cracked down cracked down the overground workers network. Overground workers जो वहाँ पे फील्ड में काम कर रहे हैं, लोकल्स को रिक्रूट कर रहे हैं, ठीक है, इनके इजाफे में कमी आई है, leading to the arrest of over 1900 persons accused of providing logistical supports to militants. जो आतंकवादियों को क्या, जो घुसपैठी होते हैं उन्हें लॉजिस्टिकल सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, उन्हें अरेस्ट किया गया है। अराउंड 1900 पर्सन ऐसे थे। ये वाला डाटा बहुत Important है आपकी आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करने के लिए कि according to data from official sources in number of terms that has been there has been a sharp decline in the violence against security forces. वो होता था ना पहले जो पत्थरबाजियाँ वगैरह होती थी, अब वो बहुत कम हो गई यहाँ पे स्टोन पेल्टिंग। <clears throat> ठीक है, in the four years before August 2019 the number of terrorist initiated incidents was over 640. अब क्या है, 440, uh, 450 है।
ये 760 है, ठीक है। अब यानी कि आप देखिए कि कितना कम हुआ है जब से आर्टिकल 370 वहाँ से हटाया गया है। According to the official sources, ये भी Important है, the strategy of attacking terror infrastructure has been effective in dealing with terrorism in valley. यानी कि जो, जो टेररिज्म का इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि लॉजिस्टिकल सपोर्ट, उनके, अ, वो ठिकाने, ठीक है, जहाँ पे वो छुप छुप के वार करते हैं, या रिक्रूट्स को जहाँ पे, अ, जहाँ पे लोकल्स को रिक्रूट किया जा रहा है, इन सारे इंफ्रास्ट्रक्चर्स को अटैक करना ज़रूरी है। This can only be done through effective prospection of entire network. Linkage कहाँ है, लॉजिस्टिक क्या है, फंड कहाँ से आ रहा है, ये सब पता लगाना ज़रूरी था और इसके लिए वहाँ पे सरकार का इंटरवेंशन होना ज़रूरी था, जिसलिए आर्टिकल 370 वहाँ से हटाया गया। ठीक है, नेक्स्ट Important देखेंगे, ministry of new and renewable energy plans long term exemption for green hydrogen project for solar photovoltaic. यहाँ पे क्या हो रहा है, ministry of non, uh, new and renewable energy क्या कह रही है मिनिस्ट्री यहाँ पे कि जो चाइना से इंपोर्ट पे आपने बैन लगाया है उसमें सोलार एनर्जी के photovoltaic technology and green hydrogen related technology को आप एग्जेम्प्ट करिए, क्योंकि जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, क्लाइमेट टॉक्स आगे जा रही है, हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन जैसी, अ, जो ये topics हैं ये उभर कर आ रहे हैं। हमारी कंपनीज भी अब एनकरेज हो रही हैं कि वो इनका प्रोडक्शन करेंगी। अब डिमांड बढ़ रही है ग्रीन हाइड्रोजन के प्रोडक्शन के लिए, और रॉ मटेरियल का सप्लायर कौन है? चाइना। अगर बैन लगा देंगे तो हमारे जो, अ, क्लाइमेट रिलेटेड जो हमारे कमिटमेंट्स हैं उसमें भी दिक्कत आ सकती है। यहाँ पे ministry of new and renewable energy ने यही पॉइंट आउट किया है कि जो विंड टर्बाइन होते हैं, सोलर फोटोवोल्टिक टेक्नोलॉजी होती है, उसका इंपोर्ट यहाँ पे करवाइए। The government's sidelining of Chinese manufacturers come at a time when energy companies are doubling down on mass uh, producing green hydrogen. यानी कि जब कंपनीज ग्रीन हाइड्रोजन को, को ज़्यादा प्रोड्यूस कर रही हैं, उसकी डिमांड कर रही हैं, रॉ मटेरियल्स की डिमांड कर रही हैं, तब गवर्नमेंट ने यहाँ पे क्या किया, चाइनीज़ मैन्युफैक्चरर्स को साइड कर दिया। मैं इसीलिए कहती हूँ कि, अ, सप्लाई चेन का रेजिलेंस होना ज़रूरी है, डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए किसी एक पर्टिकुलर कंट्री पे या नेशन पे। ठीक है, जैसे कि चाइना अभी प्रोवाइड कर रहा है, हमें और एक और ऑप्शंस एक्सप्लोर करने होंगे थ्रू, अ, बायलेटरल टॉक और जियोपॉलिटिकल रिलेशंस जो भी होते हैं उसे, अ, स्ट्रेंथन करके हमें और ऑप्शंस को एक्सप्लोर करने होंगे।
हमें किसी एक पर्टिकुलर कंट्री पे डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए अगर आत्मनिर्भर रियली में बनना है तो। हाइड्रोजन देखते हैं, ये clear, uh, cleaner alternative fuel option माना जाता है। Types of hydrogen, green hydrogen होता है, ये electro, electrolysis of water using green using renewable energy के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है, जैसे कि सोलार एंड विंड। अब सोलार की बात है, सोलार फोटोवोल्टिक यहाँ पे Important हो जाता है एंड ग्रीन हाइड्रोजन Important हो जाता है। ठीक है, इसका रॉ मटेरियल इंपोर्ट करना Important हो जाता है। Electricity splits hydrogen and oxygen. Water का क्या होगा, इलेक्ट्रोलिसिस होगा। इलेक्ट्रिसिटी के माध्यम से केमिकल रिएक्शंस होंगी जिसमें hydrogen and oxygen H two O, ये वाटर का कॉम्पोजिशन है, हाइड्रोजन अलग एंड ऑक्सीजन अलग किया जाएगा। फिर हाइड्रोजन को यूज़ किया जाएगा अपनी और एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए। बाय प्रोडक्ट्स क्या है, वाटर एंड वाटर वेपर, यानी कि ये क्लीनर है। ठीक है, इसमें से कोई फॉसिल फ्यूल इमिट नहीं हो रहा है। Brown hydrogen using coal where the emissions are release to the air. Coal के द्वारा क्या इमिशंस को रिलीज किया जा रहा है, तो ये लेसर, लेसर गुड है as compare to green hydrogen. इसीलिए ग्रीन हाइड्रोजन के प्रोडक्शन में एंड उसके, uh, इसीलिए उसकी डिमांड बढ़ती चली जा रही है। Green hydrogen produce from natural gas where, sorry, grey hydrogen produced from natural gas, gas where the associated emissions are released to the air. यहाँ पे नेचुरल गैस को यूज़ किया जाता है, ब्राउन से तो अच्छा ही है। ब्लू हाइड्रोजन ये भी नेचुरल गैस से प्रोड्यूस किया जाता है। यहाँ पे emissions are capture using carbon capture and storage. ठीक है, जो इमिशंस होती है उन्हें कैप्चर कर लिया जाता है, उन्हें इमिट नहीं किया जाता। यूजेस जो ट्रेमेंडियस डिमांड हो रही है एनर्जी की उसे डिलीवर कर सकता है, स्टोर कर सकता है। It can be used in fossil, sorry, fuel cell to generate electricity, power and heat. Hydrogen is most commonly used in petroleum refining, fertilizer production. ये काफ़ी बड़ी इंडस्ट्रीज है हमारी कंट्री में, ये इकोनॉमी की बैकबोन है। अगर इसे हम एक अच्छे माध्यम से क्लीनर, क्लीनर ऑल्टरनेटिव से अगर हम इसे प्रोड्यूस करेंगे, इन सारी चीज़ों की इंडस्ट्रीज़ को चलाएंगे, तो क्या होगा, हम अपने क्लाइमेट कमिटमेंट्स को फुलफिल कर पाएंगे।
Hydrogen and fuel cell can provide energy in uh, diverse applications including distributed combined heat and power backup system. ये थोड़े बहुत पॉइंट्स आपके लिए Important हो जाते हैं gs paper 3 के लिए। Due to their high efficiency and zero और near zero operation, brown, uh, brown hydrogen में क्या हो रहा है, इमिशन हो रहा है, ठीक है, थोड़ा हो रहा है। यहाँ पे ज़ीरो और नियर ज़ीरो है, जैसे कि ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रे हाइड्रोजन, वहाँ पे इमिशन या तो नहीं है या तो बहुत कम है। बेनिफिट्स क्या होंगे, ये इंडिया का जो ट्रांजिशन है क्लीन एनर्जी की तरफ उसे फुलफिल करने में कारगर है। Under the Paris climate, Paris Climate Agreement, India pledged to reduce emission intensity thirty, uh, 33 to 35 from 2005 level by 2030. इसे फुलफिल करने के लिए ग्रीन, ग्रीन हाइड्रोजन एक Important है, एक Important ऑल्टरनेटिव है। ये डिपेंडेंसी कम करेगा ऑन फॉसिल फ्यूल, ठीक है। लोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइजर प्रोडक्शन ये होगा और ग्रीन हाइड्रोजन जॉब्स, जॉब्स को प्रोड्यूस करने में हेल्प करेगा। Technologies market in India worth dollar eighteen to twenty billion and thousands of jobs को ये प्रोड्यूस जनरेट करेगा। यहाँ पे देखते हैं सोलार एनर्जी के कुछ के कुछ अलग-अलग टेक्नोलॉजीज है, उनमें से दो मेन है, solar photovoltaic and solar thermal. ये prelims के लिए Important हो जाएगा, ठीक है। वन लाइनर में, में पूछा जा सकता है और mains में भी इससे क्वेश्चन बन सकता है कि सोलार फोटोवोल्टिक कैसे ग्रीन हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करने में और इंडिया के जो ट्रांजिशन है टुवर्ड्स क्लीन एनर्जी उसे कैसे फुलफिल कर रही है। तो ये चीज़ पढ़नी Important है। Solar photovoltaic cells convert solar radiation, जो सूर्य की कि-, किरणें आ रही हैं, जो रेज आ रही हैं, उसे इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देता है। एक ये सेमीकंडक्टिंग डिवाइस होती है, इसमें मेड ऑफ सिलिकॉन। अब सिलिकॉन जैसे रॉ मटेरियल्स हमें कौन देगा? चाइना। इसीलिए मिनिस्ट्री कह रही है कि चाइना से इंपोर्ट को, जो इंपोर्ट बैन है उसे हटाओ, सोलार फोटोवोल्टिक को एग्जेम्प्ट करो। Solar thermal power system, also known as concentrating power, uh, solar power system, use concentrated solar radiation at high temperature to produce electricity using thermal route. ठीक है, पानी का यूज़ करके यहाँ पे पानी को पहले गर्म किया जाएगा, उसके बाद जो इससे वेपर्स जनरेट होंगी, फिर टर्बाइंस के थ्रू यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाएगी।
ठीक है, यहाँ पे ध्यान देना है सोलार फोटोवोल्टिक में डायरेक्टली सन की रेडिएशन को यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जा रही है, यहाँ पे इनडायरेक्टली हो रही है। मीन्स यहाँ पे थर्मल को थ, जो थर्मल होता है, जो पानी होता है उसे गर्म किया जा रहा है पहले हाई टेम्परेचर पे। ठीक है, नेक्स्ट Important देखेंगे, ये बहुत Important है आपके gs paper 3 के लिए एंड gs paper 2 के लिए। यहाँ पे ऑथर कह रहे हैं कि जो हेल्थ केयर सिस्टम है ये काफ़ी चेंज हुआ है। ठीक है, एक ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ है हम, जीन सेल थेरेपी वगैरह जो, अ, चीज़ें अब आ रही हैं उससे क्या हो रहा है, जो हम बड़ी-बड़ी बीमारियों को भी हम टैकल कर पा रहे हैं। बस अब क्या करना है, इसे अफोर्डेबल बनाना है, एक्सेसिबल बनाना है उनके लिए जिन्हें इनकी ज़रूरत है। ठीक है, लास्ट मंथ ये वाला मैंने आपको पढ़ाया था, CRISPR Therapeutics made a significant announcement, जैसे कि ये Casgevy, a CRISPR Cas9 gene ed-, gene editing therapy है designed for the treatment of sickle cell disease and trans-, transfusion dependent B thalassemia in United Kingdom. ठीक है, आपको ये बताना है कि वर्ल्ड अब कैसे प्रोग्रेस कर रहा है इन जीन सेल थेरेपी में और इसे कैसे यूज़ कर रहा है जीन, अ, जो जेनेटिक डिजीजेस होती हैं, डिसऑर्डर्स होती हैं, उसे टैकल करने के लिए। Next, CAR 19, India's first, uh, chimeric antigen receptor T cell therapy received approval from the Drugs Controller General of India for leukemia. Leukemia भी क्या है? जेनेटिक डिसऑर्डर है। ये चीज़ें मैंने आपको पढ़ाई हैं पहले। ठीक है, ये टारगेट करता है सी डी नाइनटीन, ये क्रूशियल बायोमार्कर है for B lymphocytes and can help in treatment of blood cancers. इससे रिलेटेड एक एडिटोरियल आया था बहुत पहले, मैंने आपको पढ़ाई ये चीज़। India with its diverse population, जहाँ पे जीन, अ, थेरेपी सिर्फ मैनेज जो सिस्टम्स हैं, जो सिम्टम्स हैं सिर्फ उसी को मैनेज नहीं करता, बट वो बल्कि जेनेटिक कोड को भी अल्टर करता है। जेनेटिक कोड यानी कि वो जीन्स जिसकी वजह से वो जेनेटिक डिसऑर्डर हुआ है, उसे हम कट करके हटा सकते हैं या अल्टर कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं। Over 40 million individuals in India are estimated to affected by these diseases, जिसे हेमोग्लोबिन, हेमोग्लोबिनोपैथीज भी कहा जाता है, यानी कि ब्लड रिलेटेड, ब्लड जो जेनेटिक डिसऑर्डर्स होते हैं उससे रिलेटेड ये जूझ रहे हैं अभी around 40 million people in India.
बाय इंट्रोड्यूसिंग फंक्शनल जीन या फिर रिपेयर कर सकते हैं हम फॉल्टी वंस। ठीक है, ये सिर्फ ट्रीटमेंट ही प्रोवाइड नहीं करता बल्कि क्योर भी प्रोवाइड करता है। जो पर्सन जूझ रहे हैं रेयर डिजीजेस से, उनकी लाइफ्स को ट्रांसफॉर्म करने के लिए इसने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इससे रिलेटेड जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट होता है, उसे और इंक्रीज़ करना है, एनहांस करना है, ताकि इसकी सक्सेस हम अचीव कर पाएँ। इन्फेक्शियस डिजीजेस बहुत बड़ा चैलेंज लेके आती है कंट्री के लिए, जैसे कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का आप सबको पता होगा। Dengue to tuberculosis, anti COVID nineteen mRNA vaccine such as Pfizer, BioNTech, BioNTech and Moderna. COVID nineteen vaccine which are theoretically gene therapy products have been ground breaking, यानी कि इन सारी डिजीज़ ने, मतलब इन सारी वैक्सीन्स ने जो डिजीज़ होती है, इन्फेक्शियस हो गई या जेनेटिक डिसऑर्डर्स वाली हो गई, उसे टैकल करने के लिए बहुत बड़ी हेल्प की है। लिमिटेशंस, यहाँ पे सेट ऑफ चैलेंजेस बताए गए हैं, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेशन है टू एथिकल कंसिडरेशन। अब ये हमें टैकल करना है थ्रू कोलैबोरेटिव, कोलैबोरेटिव एफर्ट्स। यहाँ पे साइंटिफिक कम्युनिटी हो गई, industry, policy makers, health care providers, इन सबका, इन सबकी पार्टिसिपेशन होनी चाहिए इन सारे स्टेक होल्डर्स की, और एक कोलैबोरेटिव एफर्ट बनाना होगा ताकि हम हेल्थ केयर को और एक्सेसिबल एंड अफोर्डेबल बना सकें। ठीक है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वेस्ट करना होगा, इनोवेशन लेके आना होगा जो एथिकल कंसिडरेशन को भी बैलेंस करे। Fostering a supportive ecosystem for biotechnology, इसीलिए ये gs paper 3 के लिए एक बहुत Important पार्ट है बायोटेक्नोलॉजी, तो ये टॉपिक वहाँ है सिलेबस में। आर क्रूशियल स्टेप्स। बायोफार्मास्यूटिकल्स, ये आपको पूरा का पूरा एडिटोरियल पढ़ना है खुद से, ठीक है, और लिखने हैं सारे Important पॉइंट। यही कुछ चीज़ें होती हैं जो एस्पिरेंट को एक एवरेज एस्पिरेंट से ऊपर उठाती हैं। अवेयरनेस जनरेट करनी होगी among healthcare professionals and the public is essential to successful integration of broader, uh, यानी कि हम इसका, uh, सक्सेसफुली हम इंटीग्रेट कर पाए अपने हेल्थ केयर सिस्टम में, इसके लिए हेल्थ प्रोफेशनल्स को भी अवेयर करना होगा एंड पब्लिक को भी, ठीक है, कि कोई बीमारी हो गई है, हाँ इसके लिए इलाज है जो <clears throat> सरकार प्रोवाइड करा रही है, ठीक है, इस चीज़ की अवेयरनेस चाहिए होगी। India has the opportunity to position itself in the forefront of the medical innovation, setting a stage for the healthier and more resilient nation. इसीलिए इसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट की ज़रूरत है।
नेक्स्ट Important देखेंगे फाइट टू वेलबींग। यहाँ पे जो नमो ड्रोन दीदी स्कीम है, इसके तहत क्या हो रहा है, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, women led self help groups हैं, उन्हें ड्रोन्स प्रोवाइड कराए जाएँगे ताकि वो पेस्टिसाइड्स एंड, uh, फर्टिलाइज़र्स को, uh, मतलब स्प्रे कर सकें। ये वुमेन लेड डेवलपमेंट है ये, ठीक है। तो ये वुमेन एम्पावरमेंट में भी कंट्रीब्यूट कर रहा है एंड एग्रीकल्चर की प्रोस्पेरिटी में भी, ठीक है। ये essay के लिए भी बहुत Important है, gs paper 1 के लिए भी, के लिए भी Important है एंड 3 के लिए भी। बस आपको इसका यूटिलाइजेशन आना चाहिए। Women empowerment is a key to building a strong and developed nation, यानी कि वुमेन के एम्पावरमेंट होना बहुत ज़रूरी है अगर हम 2047 तक अपना डेवलप, अपना नेशन डेवलप्ड बनाना चाहते हैं तो। इसके लिए नमो ड्रोन दीदी स्कीम लेके आए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिसके तहत क्या था, इंटरैक्ट किया है उन्होंने विकसित भारत संकल्प यात्रा के जो बेनिफिशरीज हैं उनके साथ इंटरैक्ट किया और ये स्कीम लेके आए। इन्होंने, अ, इसका एम क्या था इस स्कीम का, supply drones to 15,000 women self help group, ठीक है। यहाँ पे ड्रोन देंगे वुमेन के हाथों में। As an excellent example of harnessing technology innovation to empower rural women. अब जैसे जैसे क्या हो रहा है, पेस्टिसाइड्स में काफ़ी चेंजेस आ रहे हैं, यूरिया में काफ़ी चेंजेस आ रहे हैं, जैसे कि हम नैनो, अ, चीज़ हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, nano urea, nano diammonium phosphate हम प्रोड्यूस कर रहे हैं। फर्टिगेशन की टेक्निक में भी इससे इम्प्रूव होगा एंड अगर हम ड्रोन्स वुमेन के हाथ में देंगे तो वुमेन का भी एम्पावरमेंट इसमें होगा। फर्टिगेशन prelims का क्वेश्चन है एक प्रीवियस ईयर्स में। फर्टिगेशन में भी क्या होता है, इरिगेशन को प्लस करना, यानी कि इरिगेशन को प्लस करना विद फर्टिलाइजर्स, ये काफ़ी एफिशिएंट बनाता है इंडियन एग्रीकल्चर को और सस्टेनेबल भी बनाता है। इसमें बिल्कुल, अ, ब्लाइंडली इसमें, अ, इरिगेशन वाटर का एंड फर्टिलाइजर्स का यूज़ नहीं होता, एक सही अमाउंट में होता है, उचित मात्रा में होता है, ठीक है। अब यहाँ पे एस एच जीज जो वुमेन लेड, अ, जो एस एच जीज हैं उन्हें देंगे तो काफ़ी फ़ायदा होगा। ये वाला डेटा याद रखना है gs paper 3 के लिए, क्योंकि फर्टिलाइज़र क्या है उसमें टॉपिक है। इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट, वो सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ फर्टिलाइज़र है, सेकेंड लार्जेस्ट इम्पोर्टर, क्योंकि हमारे पास रॉ मटेरियल्स, ठीक है, जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसकी कमी है, जैसे कि gas and phosphoric, phosphatic and potassic mineral, potassic mineral.
ठीक है, इसकी कमी है। अभी क्या होता है, कोविड, कोविड नाइन्टीन के बाद, सॉरी, जब चाइना से, अ, हमारा डिस्प्यूट चल रहा था, बाउंड्री डिस्प्यूट, ठीक है, ठीक है, तो कुछ इम्पोर्ट बैन लगा दिए गए थे। तो फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री में भी क्या होता है, प्राइसेस ना काफ़ी हाई हो जाते हैं, क्योंकि अगर रॉ मटेरियल का प्राइस काफ़ी हाई है, कॉस्ट हाई होगी, तो वो अपनी प्राइसेस भी हाई करेंगे, जिससे नु-, अ, वो नुकसान किसे हो रहा है, किसानों को हो रहा है। हमें क्या करना है, एक पर्टिकुलर कंट्री पे वही बात आ गई कि एक पर्टिकुलर कंट्री पे डिपेंडेंसी कम करनी है एंड अपनी सप्लाई चेन को रेजिलेंस करना है, प्रोडक्शन इंक्रीज करना है through research and development in our own country. The government has facilitated the revival of closed down fertilizer and encouraged, यानी कि जो फर्टिलाइज़र की जो यूनिट्स हैं, इंपोर्ट पे, अ, जो डिपेंडेंस है हमारी, उसे हटा के अब न्यू यूनिट्स बनाई जाएंगी आत्मनि-, आत्मनिर्भर भारत स्कीम के तहत। Emergence of Kisan drone, Kisan drone की एक इमेंस पॉसिबिलिटी देखी जाती है कि वो एग्रीकल्चर की प्रोस्पेरिटी को, समृद्धि को आगे ले जाएगा। ठीक है, ड्रोन्स का यूज़ करना ये काफ़ी, अ, एफिशिएंट है, ये टाइम सेविंग टेक्निक है, ये काफ़ी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी देता है, जैसे कि ड्रोन्स को रिपेयर करना, स्पेयर पार्ट, जो स्पेयर पार्ट डीलर्स होते हैं, मैकेनिक्स होते हैं, ठीक है, ये काफ़ी जॉ-, अ, जॉब्स भी जनरेट करेगा। ये वही बात यहाँ पे बार-बार बोली गई है कि, अ, वुमेन के हाथ में ड्रोन दे देना सही है। यहाँ पे प्रधानमंत्री किसान, अ, कृषि समृद्धि केंद्र भी बना था, यहाँ पे आपको लिखना है अपने आंसर में, इसीलिए मैं Important एडिटोरियल्स करवाती हूँ आपको। ठीक है, ये सारी चीज़ें लिखनी है जो मैंने हाईलाइट की है, उससे पहले पढ़ना है और समझना है। interview के लिए भी आपको ये रखना है, ठीक है, ताकि interview, interview में क्वेश्चन आए तो आप प्रॉज बता पाएँ इसके कि वुमेन लेड एग्रीकल्चर की प्रोस्पेरिटी कितनी Important है इंडिया के लिए, क्योंकि अब फेमिनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर हो रहा है, यानी कि अब जो मेन लोग हैं वो माइग्रेट कर जाते हैं, ठीक है, दूसरे स्टेट्स में, और जो फीमेल होती हैं, जो महिलाएं होती हैं, वो घर के काम के साथ साथ अब खेती भी देख रही हैं, इसीलिए इसका एफिशिएंट होना ज़रूरी है ताकि प्रोस्पेरिटी हो सके। ऐसे करते हैं newspaper का analysis कि आपने एक पर्टिकुलर न्यूज़ पढ़ी तो आप उसमें से देखेंगे कि prelims, mains and interview point of view से क्या-क्या Important है।
ठीक है, तो आज के लिए न्यूज़पेपर में था बस इतना ही। मिलते हैं कल। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पे, जिसके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है डेली करंट अफेयर की पीडीएफ्स के लिए। आज का न्यूज़पेपर mains के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत Important था, ये छोड़ना नहीं है किसी भी हालत में। ठीक है, ये आपको एज देगा काफ़ी एवरेज एस्पिरेंट से, तो ध्यान रखना है, ऐसे करते न्यूज़पेपर का एनालिसिस। आज के आज ही नोट कर लेना है ताकि आपके पास खुद के बनाए हुए नोट्स हों जो, जो एग्ज़ाम के दो दिन पहले भी रिवाइज़ किए जा सकें। खुद के नोट्स पे रिलाई करना है। पीडीएफ ये आज खुलनी चाहिए, आज के आज ही बंद हो जानी चाहिए। ठीक है, पीडीएफ्स के पीछे नहीं भागना आपको। थाउजेंड्स ऑफ पीडीएफ्स कलेक्ट करके वो कलेक्टेड ही रह जाएंगी फिर एक दिन। <clears throat> आपको खुद के नोट्स काफ़ी शॉर्ट एंड Crisp, Crisp रखने हैं, टू द पॉइंट करने हैं ताकि आप रिवाइज़ कर सकें बार बार। तो मिलते हैं कल। Thanks for watching, thank you so much.